अपने आशियाने की चाहत की कहानी ज़रा हटके ज़रा बचके देखो मैंने देखा है ये एक सपना फूलों के शहर में हो घर अपना, सुपरहिट गाना अपने घर की चाहत रखने वाले हर मध्यम वर्गीय जोड़े के लिए सपने की तरह है, मगर अपने आशियाने को पाने के लिए कोई किस हद तक जा सकता है, यह एक पेचीदा सवाल है। लुका छिपी और मिमी जैसी अचित फिल्में दे चुके निर्देशक लक्ष्मण उतेकर मिडल क्लास कपल के इसी सपने के इर्द गिर्द अपनी फिल्म ज़रा हटके ज़रा बचके बुनते हैं, मगर पात्रों के कमजोर चरित्र चित्रण के कारण वे दर्शकों को कहानी से जोड़ने में नाकाम रहते हैं। कहानी मजेदार नोट पर शुरू होती है। सौम्या दुबे चावला, सारा अली खान और कपिल दुबे, विकी कौशल की लव मैरिज हुई है और दोनों जॉइंट फैमिली में रहते हैं। कपिल योग गुरु है और सौम्या मामा मामी और उनके टीचर हैं। घर में बच्चे के आने के कारण दोनों को प्राइवेसी नहीं मिल पा रही है और उन्हें हॉल में सोना पड़ रहा है। दोनों अलग घर लेने की नई फिल्म ज़रा हटके ज़रा बचके रेटिंग ओटीटी पर परिवार के लिए यह फिल्म अच्छी साबित हो सकती है। प्लानिंग करते हैं, लेकिन घर इनके बजट से बाहर होता है। फिर उन्हें जन आवास योजना की जानकारी मिलती है। वे घर के एजेंट भगवान दास इनामुल हक से मिलते हैं। वो आइडिया देता है कि अगर दोनों तलाक ले लें तो सौम्या को महिला कोटे से घर मिल जाएगा, दोनों दोबारा शादी कर लेना। सौम्या और कपिल घर वालों को बताए बिना तलाक लेते हैं और घर का फॉर्म भर देते हैं। उनका ये फैसला उनके सपने को पूरा कर पाता है या नहीं, ये फिल्म देखने पर पता चलेगा। पॉपकॉर्न मस्ती निर्देशक लक्ष्मण उतेकर, कलाकार विकी कौशल, सारा अली खान, इनामुल हक, शारिब हाशमी, नीरज सूद, आकाश खुराना, राकेश बेदी, सुष्मिता मुखर्जी आदि। अवधि माइनस दो घंटे बारह मिनट। जॉन कॉमेडी ड्रामा बचाने वाले लड़के की भूमिका में रंग जमाया है। सारा ने अपनी साड़ी, चूड़ी और बिंदी लुक से अपने किरदार को मजबूत बनाने की पूरी कोशिश की है, मगर उन्हें अपनी डायलॉग डिलीवरी और इमोशंस पर थोड़ा और ध्यान देना होगा। फिल्म में किरदार टुकड़ों टुकड़ों में दिलचस्प है, मगर उनमें डेप्थ की कमी है। निर्देशक लक्ष्मण मिडल क्लास जॉइंट फैमिली का एक मजेदार संसार रचते हैं, मगर उनकी कहानी का कोर कमजोर साबित होता है। फर्स्ट हाफ रफ्तार के साथ आगे बढ़ता है, मगर सेकंड हाफ में कहानी खींची हुई लगती है। क्लाइमैक्स में कहानी कमजोर पड़ जाती है। सचिन जिगर के संगीत में कुछ गाने अच्छे बन पड़े हैं। अभिनय की बात करें तो विकी कौशल ने छोटे शहर के पैसे।